श्रीमद हून रेमेडी इसमें आपका स्वागत है और हम आपको बताएंगे कि शिब की पूजा में केतिकी के फूल का उप्योग क्यों नहीं करते हैं केतिकी के फूल मतलब केवडे का पुष्प हिंदू धर में डेवी देवताओं की पूजाँ में सुखंदित फूलों का बड़ा महत होए हम सबी देवताओं को परसन्न करने के लिए पूजाण में सुखंदित कुश काम मिल लेते हैं पर क्या आपको पता है कि शिव जी की पूजा में केतिकी के फूल का प्रयोग वर्जी थे? केतिकी संस्क्रीट का शब्द है हिंदी में से केवडा कहते हैं। अखिर ऐसा क्यों है? इसके बारे में हमारे धर्म गरंतों में जो बताया गया हूँ मैं आपको बताने को लाओं। एक बार ब्रह्मा जी व विश्णु में बिवाज शड़ गया कि दोनों में स्रिष्ट कौन है। ब्रमा जे सिष्टी के रचाहिता होने के कारण स्रिष्ट होने का दावा कर रहे थे और भगवान विश्णु पुरी सिष्टी के पालन करता के रूप में स्रिष्ट कह रहे थे तब यहां विराग जोतिर में लिंग परकट हुआ दोनों देवताओं ने सरवानुमती से इनिश्टे किया कि जो इस लिंग के छोर का पहले पता लगाएगा उसे हिस्रिष्ट माना जाएगा अत्व दोनों विप्रित दिशा में शिवलिंग का छोर ढूमने निकले छोर ना मिलने के करन विश्णु जी लौट आये ब्रह्मा जी भी सफल नहीं हुए परन्तु उन्होंने आकर विश्णु से कहा कोई छोर तक पहुँच गय थे उन्हें केतिकी की फूल को इस बात का साक्षी बताया है केतिकी के पुष्ट ने ब्रह्मा जी के जूट में साथ दिया ब्रह्मा जी के असत्त कहने पर स्वयम भगवान शिव वहां प्रकट हुए और उन्हें ब्रह्मा जी की अलोच ना की दोनों देवताओं ने महादेव क स्थूति की तब शीव जी बोले कि मैं ही सृष्टी के कारण उत्पत्ती करता और स्वामी हूं मैंने ही तुम दुरों को उत्पन किया है शीव ने केती की पुष्पी का जूटे साख्छ देने के लिए दंडित करती हुए कहा कि फूल मेरी पूजा में उप्योग नहीं किया दे आएगा इसलिए शिव के पूजन में कभी भी केती की का पुष्प नहीं चड़ाया जाता है धन्यवाद आप हमारे चैनल पर सब्सक्राइब करें और अपने कमेंट देशिए धन्यवाद